नमस्कार। आज का हमारा टॉपिक है भारत के प्रमुख एयरपोर्ट। पिछले वीडियो में हमने बात की थी भारत के प्रमुख बंदरगाह। एयरपोर्ट क्या है? एयरपोर्ट होता है आपका, जैसे कि बंदरगाह क्या है, समुद्र के किनारे जलयान के खड़ा रहने का स्थान। समुद्र के किनारे पे जहाँ जलयान खड़ा होता है वहाँ से माल और सामान का आवागमन होता है, यात्रियों का आवागमन होता है, वो आपका बंदरगाह कहलाता है। वैसे ही आपका एयरपोर्ट होता है, वैसे ही आपका एयरपोर्ट होता है। एयरपोर्ट, एयरपोर्ट का अर्थ है वायुयान, जैसे जलयान है बंदरगाह में, वहीं पे वायुयान के आने जाने का, ठहरने का स्थान आपका क्या कहलाता है? एयरपोर्ट कहलाता है, एयरपोर्ट कहलाता है। भारत के प्रमुख एयरपोर्ट एक नज़र में, ये देखिएगा एयरपोर्ट, एयरपोर्ट का नज़ारा, यह है एयरपोर्ट का नज़ारा। यहाँ पे क्या खड़े हैं ये, ये सब के सब वायुयान है, सब के सब क्या है, वायुयान है। ये आपका इंदिरा, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, दिल्ली का एयरपोर्ट का फोटो है। कहाँ पे? इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे है? दिल्ली में। ये भारत का सबसे व्यस्ततम हवाई अड्डा है। भारत का सबसे व्यस्ततम हवाई अड्डा कौन सा है आपका? आईजीआई, आईजीआई शॉर्ट में बोलते हैं इसको। आईजीआई का मतलब होता है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि कहाँ है आपका? आपका नई दिल्ली में। नेक्स्ट चलिएगा, भारत में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों का मानचित्र देखिएगा। ये जो भारत में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं उनका मानचित्र हम बात करेंगे यहाँ पे। ये देखिए शुरू से चलते हैं, हम ऊपर से चलते हैं। यहाँ पे आपका कौन सा है? जम्मू कश्मीर, फिर अमृतसर, पंज, ये अमृतसर हवाई अड्डा कहाँ? पंजाब में। आपका जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये आपका राजस्थान में, फिर अहमदाबाद में सरदार पटेल, फिर आपका महाराष्ट्र में आ जाए मुंबई एयरपोर्ट, फिर नागपुर एयरपोर्ट, इधर आपका दिल्ली में आईजीआई, इधर उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, लखनऊ में एयरपोर्ट है, और वाराणसी में भी एयरपोर्ट है। इधर आपका नॉर्थ ईस्ट में आएंगे तो इधर, और नॉर्थ ईस्ट में क्या है? नॉर्थ ईस्ट में आपका है गुवाहाटी, असम का गुवाहाटी में एयरपोर्ट, फिर मणिपुर के इम्फाल में एयरपोर्ट है, वेस्ट बंगाल में कलकत्ता एयरपोर्ट है, आपका उड़ीसा, उड़ीसा के भुवनेश्वर में आपका एयरपोर्ट है जिसका नाम क्या है? बीजू पटनायक एयरपोर्ट। इस-, इसीलिए इधर आपका सु-, नेताजी सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट कहाँ पे? कलकत्ता में, जो कि वेस्ट बंगाल में है, और कलकत्ता आपका वेस्ट बंगाल का राजधानी भी है। इधर आपका गुवाहाटी जो है, ये गुवाहाटी पे क्या है? बारदोली एयरपोर्ट, बारदोली एयरपोर्ट, ये गुवाहाटी कहाँ है? आसाम में है। इधर लखनऊ में क्या है? चरण सिंह एयरपोर्ट, चरण सिंह एयरपोर्ट। नई दिल्ली में क्या है? नई दिल्ली में आपका है आईजीआई एयरपोर्ट, जयपुर में जयपुर एयरपोर्ट, अहमदाबाद में सरदार पटेल एयरपोर्ट, इधर अमृतसर में रामदास एयरपोर्ट। इसी के साथ आपका चलिए इधर नागपुर में, ये आपका नागपुर हो गया महाराष्ट्र में। नेक्स्ट आपका कर्नाटक में बेंगलुरु एयरपोर्ट, केरल केरल में एयरपोर्ट जो है वो आपका है कौन सा? आपका कालीकट, कोची, तिरुचिरापल्ली और आपका इधर तिरुवनंतपुरम और इस जो तमिलनाडु में जो एयरपोर्ट है वो आपका है तिरुचिरापल्ली, चेन्नई और फिर आपका कर्नाटक में एक और एयरपोर्ट है बेंगलुरु एयरपोर्ट, जो कि एक बेंगलुरु कर्नाटक की राजधानी भी है। हैदराबाद में एयरपोर्ट कौन सा है? राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये क्या कहाँ पे? हैदराबाद में, जो कि कहाँ? तेलंगाना में है। और ये तेल हैदराबाद तेलंगाना की राजधानी भी यहीं पे आपका राजीव गांधी खेल स्टेडियम और राजीव गांधी एयरपोर्ट आपका कहाँ है? हैदराबाद में। उड़ीसा में जो एयरपोर्ट है उसका नाम है भुवनेश्वर एयरपोर्ट और कलकत्ता में जो एयरपोर्ट है उसका नाम है सुभाष चंद्र एयरपोर्ट। और आपका इसी के साथ आपको याद रखना है, आपका जो ये केरल है, केरल में सबसे अधिक एयरपोर्ट है, केरल में सबसे अधिक एयरपोर्ट है। कौन कौन सा? कुन्नूर, कुन्नूर एयरपोर्ट कहाँ आपका? कुन्नूर एयरपोर्ट आपका केरल में। दूसरा आपका कोझिकोड, कोझिकोड, कोझिकोड एयरपोर्ट कहाँ आपका? कोजी कुन्नूर, कोझिकोड और आपका कोची, कुन्नूर, कोझिकोड, कोची और आपका तिरुवनंतपुरम, तिरुवेंद्रम जो कि तिरुवनंतपुरम में है। ये आपके किसके एयरपोर्ट हैं? ये आपके केरल के एयरपोर्ट। चार एयरपोर्ट हैं केरल में। सबसे अधिक एयरपोर्ट कहाँ है? केरल में। कौन कौन से हैं? आपका है कुन्नूर, कुन्नूर एयरपोर्ट, फिर कोची एयरपोर्ट, फिर कोची एयरपोर्ट, फिर तिरुवनंतपुरम, त्रिवेंद्रम जो कि तिरुवनंतपुरम में है। ये चार एयरपोर्ट हैं। तीन तो आप के से स्टार्ट करना, केरल का है तो के कौन कौन सा? कुन्नूर, कोझिकोड और आपका कोची एयरपोर्ट। ये और तिरुवनंतपुरम कहाँ है? केरल में। ये चार एयरपोर्ट हैं। नेक्स्ट चलिएगा, भारत में वायु परिवहन का इतिहास। भारत में जो वायु परिवहन है उसका इतिहास के बारे में हम थोड़ा पढ़ लेते हैं। भारत में वायु सेवा का इतिहास काफ़ी पुराना है। भारत में काफ़ी एयरपोर्ट हैं जिनमें घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट शामिल हैं, यानी कि डोमेस्टिक और इंटरनेशनल दोनों शामिल हैं। भारत में वायु परिवहन की शुरुआत 1932 में हुई थी। भारत में वायु परिवहन की शुरुआत कब होती है? 1932 में होती है। जबकि इसी के साथ आपको याद रखना है, ये उन्नीस सौ आपको ऐसे ही लिखना है, 1912 लिखना है आपको। उन्नीस भारत में वायु परिवहन की शुरुआत 1912 में होती है। इसी के साथ आपको याद रखना है, ये एक ही जगह आपको तीन कर देना है, 1932। ये 1932 में भारत में एयरफोर्स, जो एयरफोर्स है ना, उसकी स्थापना होती है। भारत में एयरफोर्स की स्थापना कब होती है? 1932 में। आपकी 1932 में भारत में एयरफोर्स की स्थापना होती है। डेट होती है आपकी 8 अक्टूबर के दिन। 8 अक्टूबर 1932 को भारत में एयर, एयर जो आपका नेवी, आर्मी और एयरफोर्स होता है, वैसे ही आपका एयरफोर्स की स्थापना हुई थी 1932 में 8 अक्टूबर के दिन। इसीलिए हर वर्ष 8 अक्टूबर के दिन एयरफोर्स अपना स्थापना दिवस मनाता है। कब? 8 अक्टूबर के दिन एयरफोर्स अपना स्थापना दिवस मनाता है। भारत में वायु परिवहन की शुरुआत होती है, जो वायु परिवहन इसकी स्थापना शुरुआत होती है 1912 में, और जबकि एयरफोर्स की स्थापना होती है आपकी 1932 में 8 अक्टूबर के दिन। इसीलिए एयरफोर्स अपना स्थापना दिवस 8 अक्टूबर को मनाता है। नेक्स्ट चलिएगा, भारतीय विमान निगम इंडियन एयरलाइंस देश के आंतरिक भागों के अतिरिक्त सीमावर्ती देश, जो कि अंदर डोमेस्टिक तो है ही है, डोमेस्टिक अलावा इंटरनेशनल में आपका नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, श्रीलंका, म्यांमार, मालदीव जैसे पड़ोसी देशों के साथ साथ अपनी सेवाएँ प्रदान करती है। इसके अलावा भारतीय विमान निगम विदेशी सेवाओं के लिए भी अपनी सेवाएँ प्रदान करती है। भारतीय विमान प्राधिकरण नवंबर 2016 के जारी आपका जो भारतीय विमान प्राधिकरण की रिपोर्ट आई थी 2016 में, उसके अनुसार भारत में कुल चौंतीस इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं। चौंतीस इंटरनेशनल हवाई अड्डे जिसको एयरपोर्ट बोलते हैं। नेक्स्ट आपका है भारत में वायु परिवहन से संबंधित रोचक तथ्य। भारत की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय वायु सेवा, भारत की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय वायु सेवा की हम बात करेंगे तो वह आपकी कराची से चेन्नई के बीच प्रारंभ की गई। और जबकि डाक सेवा, डाक सेवा थी वो अलग थी। भारत की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय वायु सेवा कराची से चेन्नई के बीच प्रारंभ की गई थी। और भारतीय राष्ट्रीय वायु परिवहन कंपनी की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तैंतीस में हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय वायु परिवहन कंपनी की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ तैंतीस में हुई थी। देश की सभी वायु परिवहन कंपनियों का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था। इनकी स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ तैंतीस में, और उनके 20 साल बाद उन्नीस सौ तिरपन में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था। और इन्हें दो निगम, भारतीय विमान निगम जिसको इंडियन एयरलाइंस हो गया एक तो, दूसरा हो गया एयर इंडिया के तहत रखा गया। ये आपका इंडियन एयरलाइंस और इंडी एयर इंडिया के तहत इनको रखा गया। भारत में घरेलू सेवाओं के लिए उन्नीस सौ इक्यासी में वायुदूत नामक तीसरे निगम की स्थापना की गई थी। भारत में जो घरेलू है ना, डोमेस्टिक है, उसके लिए उन्नीस सौ इक्यासी में वायुदूत नामक तीसरे निगम की स्थापना की गई थी, लेकिन बाद में इसको इंडियन एयरलाइंस में मिला दिया गया। साल 2010 में एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस, पहले भारत में क्या थी, एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस अलग अलग थी, और साल 2010 में इन दोनों को मिला दिया गया, एक कर दिया गया। इसी के साथ आपको याद रखना है आईजीआई जो एयरपोर्ट मैं आपको बताया हूँ, IGI Indira Gandhi international airport आपका कहाँ है? नई दिल्ली में। इसी के साथ आपको याद रखना है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान अकादमी उत्तर प्रदेश के फुर्सतगंज में। आप इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान अकादमी पूछने से नई दिल्ली नहीं करना आपको, इसी को याद रखना आपको। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान अकादमी आपका फुर्सतगंज उत्तर प्रदेश में है, जबकि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करेगा तो आपका नई दिल्ली में। भारत में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा प्राधिकरण की स्थापना जून उन्नीस सौ बहत्तर में की गई। भारत में जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है प्राधिकरण की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। राष्ट्रीय हवाई अड्डा प्राधिकरण की स्थापना, राष्ट्रीय आपका यहाँ पे क्या है, इंटरनेशनल हवाई अड्डा उन्नीस सौ बहत्तर में, जबकि राष्ट्रीय हवाई अड्डा का प्राधिकरण की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में। अब आप उन्नीस सौ बहत्तर में इंटरनेशनल होता है, उन्नीस सौ छियासी में आपका राष्ट्रीय हवाई अड्डा प्राधिकरण की स्थापना होती है। आपकी जो डाक सेवा थी, डाक सेवा थी आपकी इलाहाबाद और नैनी के मध्य, इलाहाबाद और नैनी के मध्य स्थान पर प्रथम हवाई डाक सेवा प्रारंभ की गई थी। जबकि पहली फ्लाइट की हम बात करें तो आपका कहाँ था? चेन्नई से चेन्नई से कहाँ? कराची। चेन्नई से आपका कराची था। और डाक सेवा है इलाहाबाद और नैनी के मध्य। उन्नीस सौ तिरपन में भारत में एयर इंडिया की स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ तिरपन में एयर इंडिया की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट आपका आ जाइए, ये आपका IGI inter, Indira Gandhi international airport आपका कहाँ है? नई दिल्ली में है। आपका कौन सा एयरपोर्ट? आईजीआई एयरपोर्ट नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये आपका राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपका कहाँ है? हैदराबाद में। हैदराबाद, हैदराबाद तेलंगाना की राजधानी है। और तेलंगाना आपका कब बना था? दो जून 2014 के दिन, 2 जून 2014 के दिन तेलंगाना की स्थापना होती है। ये आपका आंध्र प्रदेश से अलग होकर एक अलग राज्य बनता है तेलंगाना, इसीलिए तेलंगाना अपना स्थापना दिवस 2 जून को मनाता है। नेक्स्ट है आपका, ये है आपका हैदराबाद का airport, Rajiv Gandhi international airport. और इसी के साथ आपको याद रखना है, अगर राजीव गांधी खेल स्टेडियम की बात करेंगे वो भी आपका कहाँ है? राजीव गांधी खेल स्टेडियम भी आपका हैदराबाद में है। और ये हैदराबाद शहर मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। हैदराबाद मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट है आपका अहमदाबाद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जिसको सरदार पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बोल सकते हैं। सरदार वल्लभ भाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये आपका कहाँ पे? गुजरात में। कौन सा? अहमदाबाद हवाई अड्डा। नेक्स्ट है आपका अन्ना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ये अन्ना आपका अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पे? आपका अन्ना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका तमिलनाडु में। नेक्स्ट है आपका अन्ना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट है जयपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ये कहाँ पे है? जयपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका जयपुर में, और ये जयपुर राजस्थान की राजधानी है, और जयपुर राजस्थान की राजधानी है। नेक्स्ट है आपका गोवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ये आपका कहाँ है? गोवा में। और गोवा की राजधानी कहाँ है? गोवा की राजधानी आपकी है पणजी। गोवा की राजधानी आपकी पणजी। नेक्स्ट है आपका श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ये आपका अमृतसर पंजाब में। गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका कहाँ है? पंजाब में। और पंजाब की राजधानी कहाँ है? पंजाब की राजधानी आपकी चंडीगढ़। नेक्स्ट है आपका ये कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जिसे सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी कहते हैं, ये उत्तर पूर्व भारत का एक प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। यहाँ कस्टम विभाग, रनवे पेड और प्रणाली यांत्रिक उपलब्ध है। इसकी उड़ान पट्टी की लंबाई है आपकी ग्यारह हज़ार नौ सौ फीट। यह भारत का पांचवा सबसे व्यस्त हवाई अड्डा है और पूरी भारत में सबसे व्यस्त हवाई अड्डा है। पूरी भारत में सबसे व्यस्त हवाई अड्डा आपका कौन सा है? कलकत्ता, जिसका नाम क्या है? सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट भी हम इसको बोल सकते हैं। नेक्स्ट है अपना है ये बेंगलुरु, जिसको बोलते हैं केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। कहाँ पे? बेंगलुरु। बेंगलुरु कर्नाटक की राजधानी है। इसी के साथ अन्ना आपका हो गया चेन्नई तमिलनाडु में। नेक्स्ट है अपना गोवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जिसको डबोलिम हवाई अड्डा भी बोलते हैं। कौन सा हवाई अड्डा? डबोलिम। डबोलिम हवाई अड्डा ये कहाँ है? गोवा में। और गोवा की राजधानी कहाँ है? पणजी। और गोवा समुद्र के साथ सबसे कम सीमा बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, ये देखिएगा अमृतसर हवाई अड्डा, जिसे श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी कहते हैं।
भारत के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों की सूची ये दोबारा हम आपको एक बार बताएँगे, और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं nine one one six eight two four three two four पे मैसेज करके आप टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन कर सकते हैं। अब भारत के प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट की बात करेंगे तो हैं कौन से राज्य में? इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका नई दिल्ली में, और दूसरा आपका कन्नूर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका कन्नूर केरल में है। कालीकट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका कोझिकोड केरल में है। और केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बेंगलुरु में, केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका कहाँ है? बेंगलुरु में। बेंगलुरु कहाँ है? कर्नाटक में। कोच्चि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोच्चि केरल में है। नेक्स्ट अपना कोयम्बटूर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोयम्बटूर तमिलनाडु में। गया अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गया बिहार में। नेक्स्ट है गोवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गोवा में है, गोवा की राजधानी पणजी है। चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका चेन्नई में है, जिसको अन्ना एयरपोर्ट भी हम बोलते हैं। चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। आपका मुंबई महाराष्ट्र में छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है और जयपुर में जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। इसी के साथ आपको याद रखना है मेघालय की राजधानी शिलोंग में एक एयरपोर्ट है, उसका नाम है जरुकी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। मेघालय की राजधानी कौन सी? शिलोंग। और शिलोंग में एक एयरपोर्ट है, उसका नाम है जरुकी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो आपको याद करने के लिए ठीक है, शिलोंग में तीन अक्षर हैं, जरुकी में तीन अक्षर हैं, तो आपका याद नहीं आने से भी आप सोचना शिलोंग में जरुकी, शिलोंग जरुकी। नेक्स्ट है डॉक्टर नागपुर के महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के नागपुर में आपका बाबा साहब अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। और तमिलनाडु के चिरा चिरु तिरुचिरापल्ली में इन, तिरुचिरापल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। और केरल के तिरुवनंतपुरम में आपका त्रिवेंद्रम इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। और मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश की राजधानी कौन सी है? भोपाल। और मध्य प्रदेश के इंदौर में देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। देवी अहिल्याबाई होलकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपका कहाँ है? इंदौर में। और कलकत्ता जो कि पश्चिम बंगाल की राजधानी में एयरपोर्ट है, उसका नाम है नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अब पुणे महाराष्ट्र में आपका पुणे हवाई अड्डा। और उड़ीसा के भुवनेश्वर में, उड़ीसा के भुवनेश्वर, उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर, और वहाँ पे इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, उसका नाम है Biju Patnaik international airport. Next Visakhapatnam हवाई अड्डा, आपका विशाखापत्तनम हवाई अड्डा भी है और विशाखापत्तनम पोर्ट भी है। ये कहाँ है? आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में। वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये जो वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है आपका? ये आपका है पोर्ट ब्लेयर में। क्योंकि पोर्ट ब्लेयर में इसको इसलिए बनाया गया है क्योंकि जो वीर सावरकर, सावरकर जी थे, इनको सजा हुई थी, उनको सजा दी गई थी कहाँ पे? आपका जो काला पानी की सजा जिसको बोलते हैं, काला पानी की सजा, काला पानी की सजा, उस जेल का नाम है सेलुलर जेल। सेलुलर जेल, ये जेल कहाँ पे? ये जेल है आपकी अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो सेलुलर जेल है उसमें आपकी, जिसका दूसरा नाम है अंग्रेजों के ज़माने की फेमस जेल थी सेलुलर जेल, जिसको बोलते हैं काला पानी की सज़ा। इसमें आपकी वीर सावरकर साहब को सज़ा दी गई दी गई थी, इसीलिए आपका अंडमान निकोबार में जो एयरपोर्ट बनाया गया उसका नाम रखा गया वीर सावरकर एयरपोर्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मोहाली, जो कि पंजाब में है, वहाँ पे शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। ये पंजाब में इसलिए बनाया गया क्योंकि 23 मार्च 1931 को भगत सिंह राजगुरु सुखदेव को फांसी दे दी जाती है और ये भगत सिंह आपके पंजाब के निवासी थे, इसलिए आपका जो पंजाब में जो एयरपोर्ट बनाया गया उसका नाम था शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और जो गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये पंजाब के अमृतसर में, क्योंकि पंजाब के अमृतसर में आपका यहीं पे आपका तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। कहाँ पे? अमृतसर पंजाब में। और गुरु रामदास जी महाराज ये चौथे सिख गुरु थे। सिख गुरु कौन से थे? चौथे सिख गुरु थे। उन्हीं की याद में ये गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बनाया गया। और श्रीनगर में जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका नाम है श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और जो अहमदाबाद के गुजरात में, गुजरात के अहमदाबाद में, सॉरी गुजरात के अहमदाबाद में आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। भारत में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों का मानचित्र अब देखिएगा, आपको हम यहाँ से स्टार्ट करके बताए हैं। आपका जो कि अमृतसर पंजाब में है, आपका जयपुर में जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, अहमदाबाद में है, आपका मुंबई में है, मंगलुरु में है, कोयम्बटूर में है, कालीकट में है, कोची में है, तिरुचिरापल्ली में है, चेन्नई में है, बेंगलुरु में केम्पेगौड़ा है, हैदराबाद में राजीव गांधी है, भुवनेश्वर में बीजू पटनायक है, कोलकाता में नेताजी सुभाष चंद्र बोस है और असम के गुवाहाटी में बारदोली बारदोली एयरपोर्ट है, आपके मणिपुर के इम्फाल में है। नेक्स्ट है railway NTPC M group D railway special. अगर आप आरपीएफ एसआई एग्जाम तो 2019 में हुआ था, उसके आल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको चाहिए तो आप हमारे चैनल आप हमारे चैनल आप हमारे चैनल एसएससी अड्डा टू को एसएससी अड्डा टू को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। सब्सक्राइब करने के बाद आपको पीडीएफ दे दी जाएगी उसमें, और इसका वीडियो भी बनाया गया है, कौन सा आरपीएफ एसआई सब इंस्पेक्टर जो एग्जाम 2019 में होता है, इसके आल क्वेश्चनों का पर वीडियो बनाया गया। इसमें एनटीपीसी 2016 और आपका ग्रुप डी 2018, ग्रुप डी 2018 135 शिफ्ट, 135 शिफ्टों का वीडियो बनाया गया है। और एनटीपीसी का भी वीडियो बनाया गया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों का, आरपीएफ सब इंस्पेक्टर का, आरपीएफ कांस्टेबल का, आरपीएफ ट्रेडमैन का, सभी वीडियो आप आपको हमारे टे, टेलीग्राम चैनल एसएससी अड्डा अड्डा टू में आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। और आपका एसएससी अड्डा टू, एसएससी अड्डा टू चैनल पे आपको इसके सारे वीडियो मिल जाएंगे। इस बार रेलवे पार प्लीज़ सब्सक्राइब एसएससी अड्डा टू। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमारे टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए nine one one six eight two four three two four पे मैसेज कर सकते हैं, nine one one six eight two four three two four. आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।